मंजिल मिले ना मिले ये तो मुकद्दर की बात है, लेकिन हम कोशिश भी ना करें ये तो गलत बात है। हेलो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल होम फॉर सेल में और मैं गीतांजलि आप सभी के लिए ले आई हूँ एक अमेजिंग सी डील। जी हाँ, जब मैं आपको इस फ्लैट के बारे में बताऊंगी जो मैं आपके लिए आज लेकर आई हूँ, आप देखते ही ये बोलेंगे कि मैम प्लीज इस फ्लैट को किसी और को मत देना, ये फ्लैट सिर्फ और सिर्फ हमें ही चाहिए। तो चलिए अब ज्यादा बात नहीं करते हैं, मैं आपको सबसे पहले दिखाती हूँ एलिवेशन, पार्किंग, then मैं आपको बताऊंगी फ्लैट की सारी डिटेलें जिसे जानने के लिए आप सब होंगे काफी ज्यादा बेताब। तो चलिए पहले देख लेते हैं एलिवेशन और पार्किंग। ओह, मुझे ही ढूंढ रहे हो डिटेल्स के लिए? जी भाई हाँ, जब इतना सुंदर फ्लैट है, इतना अमेजिंग फ्लैट है तो डिटेल्स जानना तो बनता ही है। तो चलिए मैं ज़्यादा इंतजार नहीं कराती हूँ और आपको बताती हूँ कि ये फ्लैट की डिटेल्स क्या है, क्या इसकी लोकेशन रहेगी, क्या कुछ आपको यहाँ पर फैसिलिटीज मिलने वाली है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि आपको द्वारका मोड़ जैसी Prime Location पर मिलने वाला है। जी हाँ, ये फ्लैट आपको हंड्रेड स्क्वायर यार्ड में मिलने वाला है। साथ ही साथ यहाँ पर आपको ये फ्लैट जो है काफी अमेजिंग मिलने वाला है, बहुत सुंदर होने वाला है। और सबसे खास बात यहाँ पर, सबसे पहली आपको मार्केट पास मिलेगी, स्कूल, पार्क सब आपको यहाँ पर नियर मिलने वाला है। मेट्रो स्टेशन से मात्र ये होने वाला है चार सौ मीटर की दूरी पर। जी हाँ, वॉकिंग नहीं तो आप यहाँ पर ई रिक्शा से आप ट्रेवल कर सकते हैं। और सबसे खास बात, चलिए मैं आपको बाद में बताऊंगी, अभी नहीं, ये सीक्रेट है, वो बाद बताऊंगी। लेकिन आपको एक और चीज बता दूं कि यहाँ पर जो फ्लैट, ये फ्लैट जिस जगह है तो गली जो होने वाली है आपकी गेटेड होने वाली है और पच्चीस टू तीस फुट में आपको ये गली मिलने वाली है। मतलब गली भी काफी चौड़ी है, आपको कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। और साथ ही साथ यहाँ पर जो लोकेलिटी है वो काफी ज्यादा सुंदर और काफी ज्यादा प्यारी होने वाली है।
तो एलिवेशन आपने देख ली, पार्किंग आपने देख ली, लेकिन अब मैं आपको लेके चलूंगी इस खूबसूरत से आशियाने में। आ जाइए। तो चलिए गाइज, यहाँ पर देखिए लिविंग रूम में के बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगी, बाद में दिखाऊंगी, क्योंकि लिविंग रूम में भी कुछ खास है, तो ये कुछ सब कुछ आपके लिए सीक्रेट हो रहा है। लेकिन सबसे पहले आज मैं आपको दिखाऊंगी इस फ्लैट का फर्स्ट बेडरूम। आ जाइए। देखिए खूबसूरत सा बेडरूम, जी हाँ, देखते ही आपकी आंखें भी चौंकने वाली है। भाई देखिए खूबसूरत ही इतना ज्यादा है, इतना ज्यादा प्यारा है। सबसे पहला आप इसके कलर कॉम्बिनेशन पे देखिए। भाई देखिए सबसे ज्यादा चीजें हाईलाइट करती है वो कलर कॉम्बिनेशन होता है कि भाई कलर्स क्या चूज किया जाए, बहुत कंफ्यूजन होती है। बट आप इस बेड को देखिए एक बार, brown and white and copper glass का कॉम्बिनेशन से इस इंटीरियर को डिजाइन किया गया है। जी हाँ, कितना ज्यादा खूबसूरत लग रहा है। मतलब इस रूम में एंटर करते ही सबसे पहले आप सभी की नजर इस बेड पे जाने वाली है। जी हाँ, जो कि आपको क्विल्टिंग के वर्क के साथ बीच में कॉपर ग्लास का वर्क किया गया है, कुशन्स लगाए गए, देखिए पूरा इतने अच्छे से यहाँ पर डेकोर किया गया है, कितना सुंदर और डिसेंट सा ये लुक दे रहा है। आप देख सकते हैं इस वीडियो में, अगर आप देख पा रहे होंगे, लेकिन वीडियो में जितना सुंदर लग रहा है उससे ज्यादा सुंदर जब आप विजिट करेंगे तब लगने वाला है। सो, बेड के बाद हम बात करते हैं हमारे वार्डरोब की। जो यहाँ रूम में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है हमारा वार्डरोब की भाई कितना स्पेस है कितना नहीं है। तो आप इस वार्डरोब को देखिए कितनी ज़्यादा सुंदर है, कितनी ज़्यादा स्पेशियस है। थ्री डोर में आपको मिलने वाली है, नीचे भी आपको स्पेस मिलने वाला है जहां पर आपने हील्स, शूज सब कुछ यहाँ पर इजीली आप रख सकते हैं। और देखिए बाहर से भी कितनी डिसेंट सा इसको लुक दिया गया है, कितना अच्छा कलर कॉम्बिनेशन यूज किया गया है। तो वार्डरोब तो भाई काफी ज्यादा सुंदर है। अब बात करते हैं हमारे टीवी पैनल की। जी हाँ, एक बार आप नजर मारिए, आपको इस रूम में टीवी पैनल भी दिया जा रहा है, जो कि यहाँ पर प्रोफाइल लाइट के साथ दिया जा रहा है। आपको यहाँ पर स्विच वगैरह भी दिए जा रहे हैं, नीचे ड्रॉर भी दी जा रही हैं जो कि काफी स्पेशियस हैं। तो मतलब ये रूम वाकई में ही बहुत ज्यादा सुंदर है। अब इसके बाद हम बात करते हैं हमारी फोर सीलिंग की। जी हाँ, आप नजर डालिए जरा एक बार फोर सीलिंग पर। कॉब लाइट के साथ यहाँ पर प्रोफाइल लाइट के साथ आप सभी को फोर सीलिंग दी जा रही है। स्क्वायर शेप में दिया जा रहा है। आपको जो डिजाइन है, जो इसका इंटीरियर है, कितना ज्यादा सुंदर लग रहा है। तो मतलब आपको पसंद आ तो रहा होगा ना गाइस? जी हाँ जरूर, बट आप विजिट जरूर कीजिएगा, क्योंकि जब आप विजिट करेंगे तो आपको वाकई में इसकी खूबसूरती के बारे में पता चलेगा। तो वहीं आपको स्प्लिट ए सी भी लगा के दिया जा रहा है, आप यहाँ पर लगा सकते हैं और लगा हुआ भी आप देख ही पा रहे होंगे। तो मतलब ये रूम वाकई में ही बेहद ज्यादा खूबसूरत है।
तो चलिए, ये था हमारा फर्स्ट रूम, लेकिन अब मैं आपको लेके चलती हूँ हमारे लिविंग एरिया में। जी हाँ, ये लिविंग रूम देखिए, लेकिन उससे पहले एक बार नजर मारिए इस फ्लोरिंग पर। जी हाँ, देखिए ग्रे कलर की टाइलिंग का, मार्बल का वर्क किया गया है, कितनी ज्यादा सुंदर है ये। जी हाँ, चमचमाती हुई फ्लोरिंग आपको मिलने वाली है। और गाइज आपको एक बात बताऊं, इस फ्लैट की खासियत क्या है, इसके अंदर जो कलर कॉम्बिनेशन यूज किया गया, चाहे वो वॉल का होने वाला हो, मार्बल का होने वाला हो, या फिर यहाँ पर वार्डरोब का होने वाला हो, बहुत सुंदर तरीके से यूज किया है। कलर कॉम्बिनेशन बहुत खास है और मैं आपको एक चीज और बाद में बताऊंगी। तो आप लिविंग रूम एरिया देखिए कितना ज्यादा स्पेशियस है। जी हाँ, ये इतना ज़्यादा स्पेशियस है कि यहाँ पर आप बड़े से बड़ा सोफा सेट लगा सकते हैं। यहाँ पे अभी फिलहाल आप यू शेप का देख रहे हैं, बट आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर एल शेप का भी यूज़ कर सकते हैं। और यहाँ पर आप एक को बात बताऊं तो आप यहाँ पर अपनी डाइनिंग टेबल भी लगा सकते हैं, इतना स्पेशियस है। भाई दो टेबल आपको लगा के दिखाई जा रही है, चाहो तो आप एक ही लगा लो, और इतने एरिया को और अच्छे से कवर करना हो तो यहाँ पर आप डाइनिंग टेबल भी आप two seater three seater dining table भी यूज कर सकते हैं। तो लग रहा है ना काफी ज्यादा खूबसूरत। अब इसके बाद सबसे खास बात करते हैं इस लिविंग रूम की। इसके पीछे का व्यू देखिए। जी हाँ, पीछे की वॉल देखिए, मतलब इसके अंदर आपको चार चीजों का कॉम्बिनेशन, लूमर, वुड और यहाँ पर मार्बल का। जी हाँ, ये कॉम्बिनेशन आपको मिल रहा है चार चीजों का एक साथ। कहीं देखा है आपने ऐसा? देखिए दोनों कॉर्नर पे आपको लूमर का वर्क मिल रहा है, उसके बगल में ग्लास मिल रहा है, कॉपर ग्लास, फिर वुड एंड बीच में आपको ये मार्बल। कितना सुंदर इंटीरियर किया गया है, कितना ज्यादा इसे सुंदर बनाया गया। मतलब कोई गेस्ट अगर आपके घर में आएगा ना गाइस, तो मतलब आपकी बिना तारीफ के, आपकी लिविंग रूम की बिना तारीफ के नहीं जाने वाला है। बहुत ही खूबसूरत तरीके से इसे तैयार किया गया है। तो अब नजर मारते हैं इसके बाद फोर सीलिंग पर। जी हाँ, एक बार मैं अपने कैमरामैन से कहूंगी कि वो फोर सीलिंग पर एक बार कैमरा घुमाए, कितनी सुंदर तरीके से इसको डेकोर किया गया है। जी हाँ, आपने हमेशा बहुत सिंपल डिसेंट देखी होंगी, बट ग्लास वर्क के साथ I think आप देख रहे होंगे इस फोर सीलिंग को कितनी खूबसूरत लग रही है। जी हाँ, जो इसको डिजाइन किया गया है कितने बेहतरीन तरीके से किया गया है। मुझे लग रहा है कि गाइज यहाँ पर बहुत सुंदर तरीके से किया गया है और आप देख भी सकते हैं कॉब लाइट्स लगा रही हुई हैं, एल ई डी प्रोफाइल बीच में लगा के दी गई है डिजाइनिंग के लिए आपको, तो काफी ज्यादा सुंदर ये लगा है। बीच में दोनों फैंस भी आपको लगा के दिए जा रहे हैं। तो आप देख पा रहे होंगे कि इसे कितने अच्छे से तैयार किया गया है। लिविंग रूम जो है वाकई में ही बेहद खूबसूरत है। अब इसके बाद हम बात करते हैं हमारे टीवी पैनल की। जी हाँ, नजर मारिए एक बार इस तरफ। हालांकि ये वुड का है गाइस, लेकिन आपको ऐसा लग रहा होगी टाइलिंग है, लेकिन ये वुड का है। बीच में कॉपर हाईलाइटिंग आपको दी जा रही है, स्विच आपको दिए जा रहे हैं और काफी स्पेशियस है। आप इजीली बड़ा सा टीवी पैनल भी यहाँ पर लगा सकते हैं। और खास बात यह है कि जस्ट सोफे सेट के सामने है, पूरी फैमिली इजीली यहाँ पर बैठकर टीवी को, मूवीज को अच्छे से एंजॉय कर सकते हैं। मतलब वीकेंड आपका बहुत खास होने वाला है। अगर फैमिली आपकी बड़ी है तो आप अच्छे से अपने वीकेंड को एंजॉय कर सकते हैं। तो अब आप सभी ने टीवी पैनल तो देख ही लिया होगा, लेकिन हम बात करते हैं हमारे मॉड्यूलर किचन की। जी हाँ, जहाँ मैं खड़ी हूँ आपका मॉड्यूलर किचन होने वाला है। लेकिन एंटर करने से किचन के बारे में बताने से पहले मैं आपको बता दूं, देखिए जस्ट लेफ्ट साइड पे मेरे यहाँ पर आपको ये डेकोरेटिव आइटम मिल जाए। ये एरिया को कितने अच्छे से ब्लॉक्स बनाए गए हैं छोटे छोटे से, ताकि यहाँ पर आप छोटे छोटे से डेकोर आइटम्स कैरी कर सके यहाँ पर, ताकि किचन के बाहर का एरिया भी काफी सुंदर लगे। और बीच बीच में देखिए छोटी छोटी प्रोफाइल एल ई डी लाइट भी लगाई गई है, तो आप देख सकते हैं कितना ज्यादा खूबसूरत लग रहा है। लेफ्ट में आपको डेकोर आइटम मिल रहा है, राइट में आपको टीवी पैनल मिल ही रहा है। तो चलिए अब चलते हैं हमारे मॉड्यूलर किचन में, आ जाइए। तो गाइस देखिए ये आपको यू शेप में मॉड्यूलर किचन मिलने वाला है। आपको यहाँ पर चिमनी लगा के दी जा रही है, चिमनी आप यहाँ लगा सकते हैं। और कलर देखिए ब्लैक एंड व्हाइट का कॉम्बिनेशन यूज किया गया है किचन में। अगर आप कैबिनेट्स देखेंगे तो कैबिनेट्स भी काफी स्पेशियस हैं, बहुत अच्छा स्पेस आपको मिल रहा है, कलर कॉम्बिनेशन मिल रहा है। एडजस्ट फैन आपको ऊपर यहाँ पे देखिए लगा के दिया जा रहा है। और साथ ही साथ यहाँ पर आप देखिए ड्रॉर की बात की जाए तो आप देख सकते हैं ड्रॉर भी कितनी स्पेशियस हैं, काफी सारी हैं, बहुत सुंदर आपको एक किचन मिलने वाला है। मिडल एरिया की बात की जाए तो यहाँ पर आपको देखिए ये लगा के दिया जा रहा है, हालांकि वुड का लग रहा है बट ये यहाँ पर वॉलपेपर है, मतलब काफी सुंदर तरीके से किचन को भी बनाया गया है। आप देख ही सकते हैं कितना सुंदर लग रहा है और आपको काफी बेहद ज्यादा पसंद भी आने वाला है। अब बात करते हैं हमारे फोर सीलिंग की, तो आप एक बार नजर ऊपर घुमाइए जरा किचन की फोर सीलिंग पर कॉब लाइट के साथ बहुत डिसेंट सा डिजाइन दिया जा रहा है, आपको प्रोफाइल लाइट के लगा के दी जा रही है, कितना ज्यादा सुंदर लग रहा है। तो कैसा लगा आप सभी को मॉडल किचन, है ना अच्छा? तो वाकई में गाइज अच्छा तो है किचन, मुझे तो बहुत ज्यादा पसंद आया। तो अब यहाँ पर चलते हैं हम अपने सेकंड बेडरूम में, लेकिन बेडरूम में जाने से पहले आपको दिखा दें हमारा कॉमन वॉशरूम। जो यहाँ देखिए ये लिविंग रूम का हमारा कॉमन वॉशरूम होने वाला है, जो कि कितना सुंदर तरीके से बनाया गया है। आप टाइलिंग देखिए, टाइलिंग का कॉम्बिनेशन जो है कितना अच्छा यूज किया गया है। आपको नीचे ड्रॉर भी दी जा रही है, जी हाँ आप ये देख सकते हैं एक सुंदर सा डिजाइनर आपको मिरर लगा के दिया जा रहा है। और साथ ही आप अगर इसके राइट हैंड साइड पे देखेंगे तो यहाँ पर आपको स्पेस दिया जा रहा है, काफी सुंदर लग रहा है। आप लगा हुआ फ्लावर यहाँ पे पॉट लगा हुआ देख रहे होंगे, कितना ज्यादा सुंदर लग रहा है। सैनिटरी के फिटिंग्स आपको लगा के दी जा रही है। तो वॉशरूम भी भाई काफी ज्यादा सुंदर है, तो आपको I hope guys पसंद जरूर आ रहा होगा। तो चलते हैं हम अब हमारे सेकंड बेडरूम की तरफ, आ जाइए।
तो देखिए गाइज, ये है हमारा सेकंड बेडरूम, लेकिन इसकी खास बात ये है कि इस बेडरूम में जो सबसे खास है वो है इसका कलर कॉम्बिनेशन। देखिए कलर कॉम्बिनेशन की बात शुरुआत से कर रही हूँ और आप सभी देख भी पा रहे होंगे कि बहुत अच्छे तरीके से कलर कॉम्बिनेशन यूज किया है। ये पूरा बेडरूम जो है यहाँ पर आपको मिलने वाला है ग्रे कॉम्बिनेशन में, ग्रे एंड वाइट। जी हाँ, सबसे पहले आप नजर डालिए जरा इस बेड पर, जो कि यहाँ पर कितना ब्यूटीफुल तरीके से लगाया गया है और कितना ज्यादा सुंदर भी लग रहा है। जी हाँ, यहाँ पर जो ये कलर कॉम्बिनेशन है इस रूम को बेहद ज्यादा शानदार और खूबसूरत बना रहा है। बेड देखिए गाइस, यहाँ पर कुल्टिंग का वर्क मिल रहा है आपको और देखिए कितना सुंदर व्हाइट एंड ग्रे का कॉम्बिनेशन भी यूज किया जा रहा है। और अगर आप अब ऊपर की तरफ नजर फेरेंगे तो देखिए आपको वुड एंड मार्बल का ये वर्क मिलने वाला है। जी हाँ, जो कि बहुत डिसेंट सा डिजाइन लग रहा है। हालांकि आपको लगेगा वॉलपेपर है, बट ये वॉलपेपर नहीं है गाइस, बीच में मार्बल है और साइड में वुड है, जो कि इस कॉम्बिनेशन को कितना खूबसूरत बना रहा है। और बेड के दोनों साइड देखिए, एक साइड पे आपको मेरे लेफ्ट हैंड साइड पे आपको मिरर वर्क मिलने वाला है कॉपर ग्लास का, और मेरे राइट हैंड साइड पर आपको मिलने वाला है लूमर का वर्क। जो यहाँ देखिए कितना ज्यादा खूबसूरत लग रहा है, कितना ज्यादा इस बेडरूम को शानदार बना रहा है। और देखिए ड्रॉर भी आपको यहाँ पे मिल रही है जो काफी स्पेशियस है, काफी अच्छी भी लग रही हैं। अब बात करते हैं हमारे यहाँ पर वार्डरोब की। जी हाँ, जस्ट आपको लेफ्ट साइड में ये वार्डरोब मिलने वाली है। ये वार्डरोब जो है काफी ज्यादा खूबसूरत है। आप देखिए कलर, देखिए कलर कॉम्बिनेशन है बेड का, यहाँ पर वार्डरोब से बिल्कुल मिलता जुलता सा कलर कॉम्बिनेशन यूज किया गया है। और सबसे खूबसूरत चीज पता क्या है इसकी, आप इसके बीच वाला एरिया देखिए, ये दोनों साइड आपको वार्डरोब मिली है और बीच में ये आपको डेकोर आइटम का, शोकेस का आइटम लगा के दिया है। यहाँ पे छोटे छोटे से ब्लॉक्स बनाए गए हैं विद the profile light के साथ। जी हाँ, जो इसको कितनी ज्यादा खूबसूरत बना रही है। तो गाइज I hope आप सभी को ये पसंद जरूर आ रहा होगा। अब बात करते हैं हमारे टीवी पैनल की। जी हाँ, टीवी पैनल का कलर भी आप देख लीजिए, ग्रे ही होने वाला है। ग्रे एंड ब्लैक का कॉम्बिनेशन यहाँ पर यूज किया गया है। काफी स्पेशियस है, इस रूम में आपको ये लगा के दिया जा रहा है विद लूमर, वुड के लूमर वर्क के साथ। देख रहे हैं आप कितना खूबसूरत लग रहा है ये। तो गाइज आप देख ही पा रहे होंगे, और नीचे आपको ड्रॉर दी जा रही है जो कि काफी स्पेशियस है, काफी ज्यादा पसंद आ रही होंगी आपको। फोर सीलिंग की बात की जाए तो इस रूम की फोर सीलिंग आप देख ही रहेंगे कॉब लाइट के साथ और प्रोफाइल एल ई डी लाइट के साथ आपको ये फोर सीलिंग दी जा रही है। बीच में फैन लगा के दिया जा रहा है, काफी खूबसूरत भी और लाजवाब भी ये लग रही है। जी हाँ, और इस रूम में आप सबको दो चीजें मिलने वाली है। एक तो आपको यहाँ पर बालकनी मिलने वाली है, दूसरा आपको वेंटिलेशन भी मिलने वाला है। जी हाँ, आप देख सकते हैं यहाँ पर दोनों साइड में। तो चलिए अब मैं आपको लेके जाऊंगी थर्ड मास्टर बेडरूम में, लेकिन उससे पहले आपको दिखाते हैं हमारी बालकनी की झलक। तो बालकनी आप सभी ने देख ही ली होगी कितनी ज़्यादा स्पेशियस है, कितनी ज़्यादा शानदार है। लेकिन अब मैं आपको, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में कहा था, एक खास बात आपको बताऊंगी। देखिए हम इस सेकंड बेडरूम से निकलकर हम बालकनी में आए हैं, लेकिन अब बालकनी से ही हम सीधा जाएंगे हमारे थर्ड मास्टर बेडरूम में। तो चलिए आ जाइए।
तो यहाँ पर हमने एंटर कर लिया हमने थर्ड अपने मास्टर बेडरूम में, और इस रूम को एक बार देखिए तो सही कितना ज्यादा शानदार है, कितना ज्यादा खूबसूरत है। इस रूम में एंटर करते ही सबसे पहले आपकी नजर जाने वाली है यहाँ पर इस बेड पर। जी हाँ, देखिए बेड में मैंने कहा ना हर रूम में जो इंटीरियर किया गया है काफी ज्यादा खूबसूरत, काफी ज्यादा शानदार काम किया गया है। मतलब हर रूम में जो कॉम्बिनेशन यूज किया गया है कलर का वो काफी ज्यादा खूबसूरत है। देखिए यहाँ पर आपको कुल्टिंग का विद कॉपर ग्लास का आपको वर्क मिल रहा है। दोनों साइड आपको वार्डरोब मिल रही है वुड में, जो कि कलर कॉम्बिनेशन कहीं ना कहीं मिलता जुलता है रूम का भाई वार्डरोब का। और यहाँ पर आप सीधा नजर मारिए टीवी पैनल पर, जो यहाँ जो कि आपको दोनों ही मिलते जुलते कॉम्बिनेशन के साथ मिलने वाले हैं। देखिए यहाँ पर दोनों साइड पर लूमर का वर्क है एंड बीच में वुड एंड मिरर का वर्क आपको मिल रहा है। तो इस टीवी पैनल को कितने खूबसूरत तरीके से तैयार किया गया है और नीचे आपको व्हाइट कलर की ड्रॉर मिलने वाली है। तो कॉम्बिनेशन देखिए कितना अच्छे से तैयार किया गया है। तो टीवी पैनल आप सभी ने देख लिया होगा। तो अब यहाँ बात करते हैं हमारे फोर सीलिंग की। जी हाँ, फोर सीलिंग की तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पर कॉब लाइट के साथ, प्रोफाइल लाइट के साथ यहाँ पर आपको फोर सीलिंग दी जा रही है। कितने सुंदर तरीके से इसे तैयार किया गया है, आप देख ही पा रहे होंगे। तो वहीं आपको बता दें कि जस्ट बेड के आपको राइट हैंड साइड पे स्प्लिट ए सी मिलने वाला है। देखिए यहाँ पर लगा हुआ है, कितना ज्यादा खूबसूरत भी लग रहा है। यहाँ पर आप आराम से लगा भी सकते हैं। तो गाइज अब बात करते हैं हमारे इस मास्टर बेडरूम में वॉशरूम की। जी हाँ, मेरे जस्ट पीछे ही आपको वॉशरूम मिलने वाला है। ये देखिए इस वॉशरूम को भी कितने शानदार तरीके से तैयार किया गया है। एंटर करते ही आपको सामने मिरर वर्क मिलने वाला है। जी हाँ, आप देखेंगे मिरर कितना आ, अच्छी शेप में दिया गया है और आपको काफी ज्यादा पसंद भी आने वाला है। इस वॉशरूम में टाइलिंग चमचमाती हुई ग्रे कलर की टाइलिंग यूज की गई है और इसको बहुत अच्छे तरीके से तैयार किया गया है। मतलब वॉशरूम भी काफी शानदार आपको मिलने वाले हैं। तो गाइज इस रूम की खासियत यही है कि यहाँ पर आपको वॉशरूम अटैच मिलने वाला है, तभी इसे मास्टर बेडरूम भी कहा गया है और आपको बेहद ज्यादा ही पसंद भी रूम आने वाला है। सो गाइज कैसा लगा आप सभी को सौ गज में बना हुआ ये three B H K flat? अच्छा लगा ना? देखिए मैंने शुरुआत में ही आपको कहा था जब मैं इस फ्लैट को आपको दिखाऊंगी ना तो आपको देखते ही ये फ्लैट जरूर पसंद आने वाला है, क्योंकि भाई इतना शानदार, इतना खूबसूरत ये फ्लैट होने वाला है। द्वारका मोड़ जैसी Prime Location पर आपको मिलने वाला है, तो शानदार तो होगा ही। तो गाइज अभी खूबसूरत, शानदार, अमेजिंग डील को अगर आपको अपना बनाना है तो इधर उधर कहीं नहीं जाना है, सीधा होम फॉर सेल पर कांटेक्ट करना है, इंतजार नहीं करना है। तो अब मैं गीतांजलि आपको फिर मिलूंगी नए फ्लैट के साथ नई वीडियो में। तब तक के लिए tata, bye bye and take care.